ये आपने चार साल पहले बनाया था अपने वाइफ के साथ, ठीक है, और ये भी आपने लिखा था।
यस हाँ। और पहले 30 सेकेंड्स एटलीस्ट यूजर को एंगेज करो वीडियो में। एटलीस्ट 30 सेकेंड एंगेज होता है ना, वो आगे का वीडियो देखेगा देखेगा।
नमस्कार दोस्तों, एक बिजनेस को सक्सेसफुल बनाने के लिए आपको क्या लगता है क्या चाहिए होता है? आप ऐसे काफ़ी कहोगे मार्केटिंग बढ़िया करो, स्टॉक बढ़िया बनाओ या फिर सेल्स बढ़िया करो, बहुत सारी अलग अलग टर्म्स हैं, ठीक है, लेकिन सबकी एसेंस यही है कि अपने कस्टमर को अच्छे से समझो। और इस चैनल पे आपको एज अ कंटेंट क्रिएटर हम बहुत बार बोल चुके हैं कि आप अपने ऑडियंस को समझो, क्योंकि you are no less than a business, ठीक है। तो ये बात जो हम बहुत बार बोल चुके हैं वो क्या है? वो ये है कि वीडियो के जो फर्स्ट एट सेकेंड्स होते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि अटेंशन स्पैन जो है आपकी ऑडियंस का, आपके कस्टमर्स का, वो आठ सेकंड के आसपास है। थोड़ी मतलब शायद टेंशन की बात भी हो सकती है, लेकिन ठीक है, अब जो है सो है, उससे हमें डील करना है। खैर, अच्छी बात यहाँ पे एक बढ़िया बात ये निकल कर आती है कि ऐसा नहीं है कि आठ सेकंड की जंग में अगर आप हार गए तो पूरा हार गए, नहीं, जंग पूरी तीस सेकंड की है। अगर आप पूरे शुरू की तीस सेकंड पे अच्छी वीडियो बना लेते हो तो चांसेस हैं कि आपकी कस्टमर यानी कि आपकी ऑडियंस पूरी वीडियो एंड तक देखेगी और ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि आपका चैनल बड़ा होता जाएगा, पॉपुलर होता जाएगा, आपके पास बहुत सारे पैसे आते जाएंगे, है ना, मतलब <laughs> बेसिकली आपका चैनल बढ़िया हो जाएगा। खैर, आज हम हमारे Satish Sir, जो कि आपने अभी अभी वीडियो देखा, उनसे ही सीखेंगे कि कैसे आप अपने कंटेंट को और एंगेजिंग बनाओ और बढ़िया बनाओ, जिससे अल्टीमेटली होगी आपकी ग्रोथ। देखिए, अब अपने वीडियो के शुरुआती पार्ट को कैसे एंगेजिंग इंटरेस्टिंग बनाते हैं, इसके तीन पॉइंट्स जो हमने सीखे अपने Satish Sir से, जिसमें से सबसे पहला है कि अनरीजनेबल क्लेम। अनरीजनेबल नहीं है ये, बेसिकली ये है कि कुछ ऐसी बात बताइए ऑडियंस को जो उनको लगे कि यार शॉक वैल्यू हो जिसके अंदर, समझ रहे हो कि ये भी हो सकता है, क्योंकि होता है ना, आप कुछ भी एक्साइट कर सकते हो अपनी ऑडियंस को, शॉकिंग फैक्ट्स बता सकते हो, सरप्राइजिंग चीजें बता सकते हो जिनसे उनकी ग्रोथ होगी। और आप क्यों बता सकते हो? क्योंकि आप एक्सपर्ट हो, आपकी एक्सपर्टीज उनके पास नहीं है। आपके पास जो लगता है कि आपके पास ऐसी नॉलेज है जो उनके लिए शॉकिंग होगी, उससे वीडियो शुरू कर सकते हो। उससे होगा क्या, अल्टीमेटली उनका ध्यान जो है आपकी तरफ ज़्यादा केंद्रित हो जाएगा, सेंटर्ड हो जाएगा, क्योंकि आपने कही है कुछ शॉकिंग सी बात। खैर, सिर्फ शॉकिंग होना ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं है ना कि आप बस ये बोल दो कि ताजमहल जो है इतने हज़ारों साल पहले बना हुआ है, नहीं, उनके कॉन्टेक्स्ट से रिलेवेंट होनी चाहिए, मतलब उनको उसके साथ कोई वैल्यू मिलनी चाहिए। तो पहला पॉइंट यही है कि कुछ अनरीजनेबल क्लेम करिए, लेकिन प्लस वैल्यू भी दीजिए, यानी कि अपने कंटेंट के अंदर, अपने जो रेलेवेंट नीश के अंदर आप कोई बढ़िया सी बात बताइए जिससे लोगों को बहुत ही हैरानी हो जाए, शॉक हो जाए, सरप्राइज हो जाए, और उसके साथ साथ उन्हें खुशी भी हो कि अरे वाह यार, ये तो बहुत बढ़िया बात पता लगी। खैर, अब आते हैं दूसरी बात पे जो कि है क्वेश्चन। देखिए, अपनी वीडियो को शुरू करिए सवालों से। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि आदमी जब सोचता है ना अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में या फिर आदमी मतलब औरत दोनों, ठीक है, जब भी सोचते हैं अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में तो सवालों में सोचते हैं कि क्या मैं ये कर पाऊँगा, उसका ये क्या होगा, महाराणा प्रताप ने कहाँ जंग लड़ी थी, तो ये जो भी सवाल है, ठीक है, तो वो उनके मन में चल रहे हैं। और जब आप अपनी वीडियो शुरू करते हो इन्हीं सवालों के साथ, ठीक है, तो उनका ध्यान एकदम आ जाता है कि अरे ये मेरी हेल्प करेगा, इसने वो वाले सारे सवाल अभी बोले हैं जो ये मैं भी अपने दिमाग में सोचता हूँ, जिनका आंसर मुझे चाहिए। अब अगर आप उस तरीके के आदमी हो जो मेरे सारे सवालों को जवाब दे दोगे तो मैं आपकी बात क्यों नहीं सुनूंगा, है ना। खैर, अब हम आते तीसरे पॉइंट पर, जो कि है एक स्किट। आपने देखा Satish Sir ने क्या बढ़िया बढ़िया, आप मैं आपको कहता हूँ कि खुद ही हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप खुद जाइए चेक करिए उनकी वीडियोस। काफ़ी सारी वीडियोस वो अलग अलग स्किट से शुरू करते हैं जो कि काफ़ी एंटरटेनिंग होती है और तो और इन्फॉर्मेटिव भी होती है। एक्चुअली इनको दोनों को बोलते हैं इंफोटेनमेंट, उसी के बीच में मेरी ज़बान लड़खड़ा गई। Informative plus entertainment, informative, infotainment, ठीक है। आजकल ये मेरा थोड़ा कंफ्यूजन कंफ्यूजन हो गया है। खैर, तो आप जब ऐसी वीडियो बनाते हो तो लोगों को एंटरटेनमेंट भी मिलता है प्लस नॉलेज भी मिलती है। अब इससे होता क्या है, देखिए एंटरटेनमेंट आप खुद ही जानते हो, बॉलीवुड, वेब सीरीज, सीरियल, हम लोग हमेशा जो है अपना रिलैक्स होने के लिए वो सब देखते हैं। अब जब यहाँ पे आप देखते हो कि आपको नॉलेज भी मिल रही है साथ साथ, तो लोगों को वो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। तो आप भी ऐसी एक स्किट बनाइए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे शुरू करें तो मैं आपको बताता हूँ कैसे शुरू करना है। आपको पता है आपको पढ़ाना क्या है, तो वो आपके पास सॉल्यूशन है, ठीक है। अब आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन रखिए, ठीक है। जैसे let's say कि आपको कोई इंश्योरेंस से रिलेटेड कोई बात कहनी है, मैं कोई एग्जांपल देके बता रहा हूँ, ठीक है, कि let's say insurance आपको पता है कोई वेबसाइट पता है जहाँ से बढ़िया इंश्योरेंस मिलता है, तो दूसरा दो कैरेक्टर्स हो सकते हैं जिसमें से एक आके कह रहा है कि यार मैं तो बहुत परेशान हूँ, इंश्योरेंस कहाँ से कराना है मुझे समझ ही नहीं आता, और दूसरा बंदा बता रहा है अबे तुझे कैसे पता चलेगा यार, ये देख ये वेबसाइट पे जा और फटाक से काम हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने क्या किया, दो कैरेक्टर्स बनाए, ठीक है, और दो कैरेक्टर्स में से एक के पास प्रॉब्लम है, एक के पास सॉल्यूशन है। ये एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है स्टोरी का, ठीक है। अब आप इसमें तीन, इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। एक इंट्रोडक्शन जिसमें एक बंदा आके कह रहा है कि मेरी फैमिली का इंश्योरेंस कराना है, तो वो इंट्रोडक्शन हो गया। फिर कॉन्फ्लिक्ट हो गया, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा, इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं, ये कॉन्फ्लिक्ट हो गया। और फिर अल्टीमेटली रेजोल्यूशन कौन दे रहा है, जो दूसरा कैरेक्टर जो सॉल्यूशन देने आया, ठीक है। आप I hope आप समझ गए होंगे और इंफोटेनमेंट को अपनी वीडियोस में आराम से जमा पाओगे। इंप्रूविंग ऑन कॉम्पिटिटर्स वर्क, अब इसमें मैं क्या बताऊं, आप Satish Sir से खुद ही सुन लीजिए क्या कहना चाहते हो।
ये एक अलग आपको वहाँ पे मतलब समझ में आता है कि भाई ये कंपटीशन है आपके, राइट, ये कॉम्पिटिटर्स है बेसिकली। तो ये कॉम्पिटिटर्स ने क्या क्या उस कंटेंट को किस तरह से डिलीवर किया है और आप कैसे उससे अच्छा डिलीवर कर सकते हो। और यूट्यूब या गूगल के ऊपर ढेर सारे कंटेंट पड़े, आप जाकर बस सर्च कर लो, आपको शायरी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, और उस शायरी में बस आपका सब्जेक्ट ऐड कर दो, काम खत्म।
देखिए सिंपल है, ठीक है, आपको इंप्रूव करना है कॉम्पिटिटर के काम पे। मेरे कहने का क्या मतलब है, क्योंकि देखिए जब भी आप कुछ काम करते हैं ना तो आप गलतियों से सीखते हो, है ना।
अब आप ही सारी गलतियाँ करके सीखोगे तो क्या फ़ायदा है बाकी सारे नॉलेज का? बट there are मतलब हो सकता है ना कि बहुत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी गलतियाँ कर दी हैं, अगर आप उनकी गलतियाँ देख लो और उससे सीख जाओ। अब कैसे देख सकते हो? देखिए, कुछ टॉपिक्स होंगे जिनके आप, जिन पे आपके कॉम्पिटिटर्स ने वीडियोस बना रखी होंगी, आप वो वीडियोस देखिए, आप वो वीडियोस देख के एनालाइज कीजिए कि कैसे वो अपनी वीडियो को बेहतर कर सकते थे। आप देखिए कि कौन सी उनकी वीडियो बेहतर चली है, उसका क्या रीज़न है। अब जो बेहतर चली है उसको आप और बेहतर करिए, ये जान के कि क्या उन्होंने मिस किया, और आपको पता लगेगा कि कौन सी वीडियो उनकी नहीं चली, क्यों नहीं चली, ये भी एनालाइज करो। हो सकता है शुरू में एंगेजिंग हुक नहीं था, हो सकता है बीच बीच में उन्होंने कुछ ऐसा नहीं किया जिससे लोग एंगेज रहे। क्योंकि देखिए यूट्यूब वीडियोस में क्या रहता है, क्योंकि एक लंबा वीडियो है, दस मिनट तक का वीडियो है, और लोगों को एंगेजिंग रखने के लिए ना आपका जैसे फॉर एग्जाम्पल स्क्रीन में ना कुछ ना कुछ हरकत होती रहनी चाहिए, कुछ ना कुछ, जैसे अभी आप देख रहे हो ये हर तीन चार मिनट में होता रहना चाहिए, इससे लोगों का ध्यान बना रहता है। ठीक है, मतलब अब ये इतना कुछ करना पड़ रहा है, आप सोच रहे होगे कि यार बहुत मेहनत करनी पड़ती है यूट्यूब बना, वीडियो बनाने के लिए। ऐसा नहीं है, आपको शुरू में मिल जाएगा ना, एक बार आपको समझ में आ जाएगा, तब आपको खुद भी मजा आएगा ये सब करने में। तो ऐसे ही करना है आपको, एक लिस्ट बनाइए अपने सारे कॉम्पिटिटर्स की जिनकी वीडियोस आपको पसंद है या नहीं भी है, ठीक है, आप उनकी लिस्ट बनाइए, उनकी गलतियों से सीखिए, उनकी अच्छी बातों को नोट करिए और अपनी वीडियोस में इनकॉर्पोरेट करिए उनकी अच्छी बातें, और गलतियों पे उनकी, उनकी गलतियों से खुद भी सीख के वो भी इनकॉर्पोरेट करिए अपनी सीखी हुई चीज़ों को। तो दोस्तों अब आते हैं हम रिटन वर्सेस ओरल स्क्रिप्ट में। इस टाइटल का क्या मतलब है मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, जब भी आप स्क्रिप्ट लिखते हो ना तो आप एक बढ़िया लैंग्वेज में लिखते हो जो आपको लगता है कि यार बढ़िया लगेगी, है ना। लेकिन मैं चाहता हूँ या फिर मुझे ऐसा लगता है कि आपकी स्क्रिप्ट सबसे बढ़िया वो निकल कर आएगी जो आपके रोज़ का बोलने का तरीका है ना, उससे जब आप लिखोगे। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आप अगर लिखने बैठते हो कि let's say कि कोई इंश्योरेंस के बारे में बात करी जा रही है कि ये इंश्योरेंस इस वेबसाइट से आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा, इसका प्रोसेस जो है बहुत अच्छा है, ये लाइनें हैं। लेकिन जब आप सोचो अपने लहजे से लिखते हो, जो आप अपने लहजे से बोलते हो कि अरे चुटकियों में मिल जाएगा यार यहाँ से इंश्योरेंस, है ना, तो दूसरे में देख रहे हो कि क्या अलग ही तरीके का कन्विक्शन आता है, क्योंकि ये हमारी रोज़ की भाषा है। अब ऐसा करना क्यों ज़रूरी है, सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि दोस्तों ऑडियंस को ना ओरिजिनलिटी बहुत ज़्यादा चाहिए आजकल। आप ये सब इन्फॉर्मेशन तो चाहिए, इन्फॉर्मेशन तो अच्छी है ही, लेकिन दोनों में इन्फॉर्मेशन कन्वे हुई, लेकिन दूसरे में एक फील आ गई। तो अगर आप इन्फॉर्मेशन के साथ फील दे देते हो, वो होगा कैसे? बार बार स्क्रिप्ट को ओरली प्रैक्टिस करके। जब भी आप स्क्रिप्ट लिखो, मैं कहूँगा कि आप एक तो बोलते बोलते लिखो, उससे क्या होगा, जो रिटर्न स्क्रिप्ट होगी वो आपके ओरल जो जिस तरीके से आप बात करते हो उससे ज़्यादा क्लोज होगी, मतलब सिमिलर सी होंगी। उसके बावजूद आपने जब स्क्रिप्ट लिख ली, उसको दो तीन बार बोल के देख लो, ताकि, और ज़रूरी नहीं है कि आपने जो लिखा है उसे फॉलो एग्जैक्टली करना है, मतलब सेम समझ के आना चाहिए, वही पॉइंट्स कवर होने चाहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप सेम टू सेम वही शब्द बोलो।
आप उसको अपने हिसाब से जो शब्द आपको बोलने में मज़ा आ रहा है, जो आप नॉर्मली बोलते हो, उनके साथ बोलोगे तो स्क्रिप्ट में चार चाँद लग जाएँगे, मज़े के, एंटरटेनिंग के और एंगेजिंग भी वो हो जाएगी अपने आप। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं कि Satish Sir से हमने क्या क्या सीखा। तो हमने Satish Sir से आज क्या क्या सीखा। सबसे पहले कि आप अपने कॉम्पिटिटर की रिसर्च करिए, अपने नीश में देखिए किस तरीके की वीडियोस बन रही है, ठीक है। अब पहला पॉइंट यहाँ पे आता है कि जो बन रही है आप उनको देखो उसमें क्या क्या कमी है, इंप्रूव ऑन देम, ठीक है। आप उनसे समझो कि यार क्या क्या और बेहतर किया जा सकता था, वो करो। दूसरा, कुछ ऐसे टॉपिक्स भी, मतलब अब तीसरा पॉइंट हो गया कि अब ऐसे टॉपिक्स ढूंढिए जिन पे वीडियो नहीं बनाई गई है। क्यों नहीं बनाई गई है उसको फिगर आउट करिए सबसे पहले तो। हो सकता है कि कोई गलती की वजह से ना बनाई होगी, लेकिन ये भी हो सकता है कि उसकी डिमांड ही ना हो। तो विड आई क्यू पर जाइए और चेक कीजिए कि आपकी जो आप टाइटल सोच रहे हो उसका डिमांड है या नहीं है। डिमांड है तो जम के बनाओ, ठीक है। अब हम आते हैं अपने फोर्थ स्टेप पर। फोर्थ स्टेप पर जो है स्क्रिप्ट लिखने का। आपने जब टाइटल डिसाइड कर लिया, समझ में आ गया आपको डिमांड है, स्क्रिप्ट लिखिए बढ़िया। अब स्क्रिप्ट लिखने के बाद आपको उसे अगेन ओरली बोल बोल के प्रैक्टिस करना है, और जब भी लिख रहे हो उस टाइम भी ओरली बोल के रखना है ताकि आपके नॉर्मल लहजे में वो निकल कर आए। पांचवी बात, अपनी वीडियोस को धीरे धीरे करके इंप्रूव करते जाइए। I hope वो तो आप करोगे ही, बोलने की बात ही नहीं थी। खैर, ये सब हमने Satish Sir से सीखा। I hope आप अपनी प्रैक्टिस में लेकर आओगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको कोई भी डाउट है, not just for this video, आपको पहला content creation से भी रिलेटेड कोई डाउट है, हमने जितनी वीडियोस बना रखी हैं उससे रिलेटेड डाउट है, सेटअप से रिलेटेड कोई डाउट है, लाइटिंग से रिलेटेड, माउस माइक से रिलेटेड, हम सारे आपके सवाल बताएँगे। content creation से रिलेटेड आपको जो भी प्रॉब्लम है हम बताएँगे, उसको मोनेटाइज कैसे करना है वो भी हम बताएँगे। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में classplus का FREE DEMO ले सकते हो, अपने खुद की ऐप बनवा सकते हो, डेमो ले सकते हो। खैर, मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में। बाकी सब फर्स्ट क्लास है। हमारी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना।